ये वीडियो उनके लिए है जो अक्सर हमसे पूछते हैं कि सर एमएससी या पीएचडी माइक्रोबायोलॉजी करने के बाद हमें गवर्नमेंट जॉब मिलेगा कि नहीं। इस वीडियो में अभी जो भारत सरकार के द्वारा गवर्नमेंट जॉब निकाला गया है उसके बारे में हम डिटेल में बताने जा रहे हैं कि ये जॉब कहाँ पे है, कितनी sallary है, कब तक इसके लास्ट डेट है फॉर्म अप्लाई करने के और आपका इसमें डिजिग्नेशन क्या होगा। तो इस वीडियो के साथ बने रहिए।
वैकेंसी नेशनल हेल्थ मिशन के द्वारा निकाली गई है। इसका आप वेबसाइट देखेंगे W W W dot N H M M P dot G O V dot in पे। इसका जो अल्टरनेट है वो W W W dot sam dot co dot in पे है। क्योंकि इस कंपनी को रिक्रूटमेंट का दिया गया है पूरा प्रोसेस, इसलिए आप यहाँ पे भी सर्च कर सकते हैं। टोटल 38 पोस्ट निकाले गए हैं माइक्रोबायोलॉजिस्ट के, जिसमें आठ पोस्ट जो है वो यूआर कैटेगरी का है, चार जो है वो फीमेल रिजर्व है, तीन जो है ईडब्ल्यूएस है और सेवन एससी कैटेगरी का है, six ST category and ten जो है आपका बीसी कैटेगरी। डिसेबल्ड भी है टोटल दो सीट। इस तरह से टोटल 38 सीट्स है माइक्रोबायोलॉजिस्ट के। क्वालिफिकेशन की बात करें तो जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन है वो है आपका एमएससी माइक्रोबायोलॉजी। इसके अलावा आपका टू ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए आफ्टर एमएससी। डिज़ायरेबल क्वालिफिकेशन में पीएचडी माइक्रोबायोलॉजी को प्रेफरेंस दिया गया है। एज ग्रुप की बात करें तो इसका अपर एज लिमिट है 43 ईयर और लोअर जो है 21 ईयर। एग्जामिनेशन में आप देख लीजिए एमसीक्यू पैटर्न होगा टोटल 100 मार्क्स का, जो आपको माइक्रोबायोलॉजी से रिलेटेड ही क्वेश्चन ज़्यादातर रहेंगे। सेंटर जो आपका चूँकि ये एमपी एनआरएचएम के लिए है तो इसका सेंटर भोपाल, इंदौर, ग्वालियर, जबलपुर, रीवा, उज्जैन और सागर में रखे गए हैं।
sallary की बात करें तो इसका जो फर्स्ट एडवर्टीज़मेंट आया था उसमें थर्टी फाइव थाउजेंड था, लेकिन बाद में इसका कॉरिजेंडम जब निकाला गया तो आप देखेंगे इसका sallary बढ़ाया गया है फोर्टी फाइव थाउजेंड पर मंथ है। और लास्ट में आपका इसके लिए फॉर्म अप्लाई जो आपका करना है, लास्ट डेट जो है वो सिक्सटीन्थ ऑफ दिसंबर ट्वेंटी टू तक है। तो आप ऑनलाइन जा कर के इसका फॉर्म भर सकते हैं और आप इसका जो एग्ज़ामिनेशन का डेट है उसमें आपका एडमिट कार्ड आएगा, आप एग्ज़ामिनेशन में शामिल हों। अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है तो आप एज अ माइक्रोबायोलॉजिस्ट गवर्नमेंट के जितने भी लेबोरेटरीज़ हैं वहाँ पे आपको रखा जाएगा।
Thank you for joining us Microbiology information. Thank you.